अहमदाबाद मुंबई बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट के तहत यह है वडोदरा के पास में रायका गांव में शुरू हुआ मुख्य निर्माण कार्य। यहां पर देश की जानी मानी इंजीनियरिंग कंपनी लार्सन एंड टूब्रो यानी L&T ने पाइलिंग का काम शुरू कर दिया है। पाइलिंग की अगर हम बात करते हैं तो पाइलिंग वो काम है जिसमें जमीन के अंदर बड़ा सा छेद करके वहां पर कंस्ट्रक्शन शुरू किया जाता है। दरअसल पाइलिंग को हम इस तरीके से समझ सकते हैं कि ये एक नींव रखने का काम होता है, क्योंकि इसमें बड़े-बड़े स्तंभ बनने हैं जिस पर एलिवेटेड ट्रैक जाना है, लिहाजा इसके लिए जमीन में छेद किया जाता है और वहां पर बड़े-बड़े खंभे तैयार किए जाते हैं। ये खंभे अपने वजन से नीचे चलने शुरू हो जाते हैं और जहां पर ये रुक जाते हैं वहीं पर माना जाता है कि पाइलिंग का काम पूरा हो गया है। यहाँ आप देख सकते हैं इंजीनियर्स हैं जिन्होंने इस काम की शुरुआत की है। तो यहाँ हम आपको बता दें कि ये जो काम शुरू किया गया है वो पैकेज C6 के तहत शुरू किया गया है। 87.56 किलोमीटर लंबे Viaduct का निर्माण L&T ने शुरू कर दिया है। अहमदाबाद से मुंबई के बीच में जापान के सहयोग से बनाई जा रही बुलेट ट्रेन परियोजना के तहत पूरा का पूरा बुलेट ट्रेन ट्रैक एलिवेटेड यानी जमीन से उठा हुआ होगा। इसके तहत 401.89 किलोमीटर से लेकर 489.64 किलोमीटर के एलिवेटेड हिस्से को C6 पैकेज के तौर पर निर्माण का कार्य L&T को मिला है। बुलेट ट्रेन परियोजना के इस हिस्से में Vadodara से Ahmedabad के बीच का ट्रैक पड़ेगा और इसमें बुलेट ट्रेन का एक स्टेशन होगा, साथ ही साथ आनंद नाडियाड के बीच में एक छोटा सा Depot. बुलेट ट्रेन परियोजना के C6 हिस्से के तौर पर national high speed rail corporation ने नवंबर 2020 में सात हजार दो सौ नवासी करोड़ रुपए का कॉन्ट्रैक्ट सबसे कम बोली लगाने वाली कंपनी L&T को अवार्ड किया। L&T को यह काम 1370 दिनों में यानी तकरीबन पौने चार साल में पूरा करके देना है। C6 पैकेज के तहत L&T ने यहां पर काम करना शुरू कर दिया है, तो वहीं दूसरी तरफ C4 पैकेज के तहत भी बुलेट ट्रेन परियोजना का काम शुरू हो चुका है। इन दोनों को मिलाकर 324.6 किलोमीटर यानी तिरसठ दशमलव आठ नौ फीसदी हिस्से का काम तकरीबन पौने चार साल में पूरा कर लिया जाएगा। यहाँ आप देख सकते हैं कि किस तरीके की बड़ी-बड़ी मशीनें काम करना शुरू कर चुकी हैं और कुछ दिनों में ये काम नजर आने लगेगा, यानी एलिवेटेड ट्रैक का काम शुरू हो चुका है।